नमस्कार मैं हूँ विदिशा शांडिल्या और आप सब देख रहे हैं समाचार एक्स्प्रेस तमाम कोशिशों के बावजूद भी बिलग्राम सांडी के नगरवासियों का रेल सपना साकार नहीं होता दिखाई दे रहा जनपद का शेत्र जनप्रती निधियों के उपेक्षा का लगातार शिकार हो रहा है बिलग्राम सांडी रेल मार्क की मांग लगातार होती रही है बता दे कि इस मांग को लेकर सांसद्व विधायकों ने चुनावी समय में शेत्र की जनता को आशवस्त किया था कि सदन में पहुँचकर रेल लाइन का सपना साकार करने का काम करेंगे लेकिन चुनावी वादा भी हवा हवाई साबित हुआ यहां हम आपको बताते चले कि 15 नवंबर 1909 को माधव गंज बिलग्राम से लेकर सांटी तक रेल सेवा शुरू की गई थी जो कई वर्षों तक सेवा रत रही उस समय बिलग्राम के निवासी डिप्टी कलेक्टर साइज जाफर हुसैन को महसूस हुआ कि यहां पर भी जनता की सुविधाओं के लिए एक रेल्वी स्टेशन होना चाहिए उन्होंने प्रियास किया जिसमें उन्हें कामियाबी भी मिली अक्तुबर 1925 को डिप्टी कलेक्टर साफर हुसैन के नीजी प्रियासों के चलते बिलग्राम वासियों को प्लेटफॉर्म वह महिला प्रतिक्षा ग्रह की सौगात मिली लेकिन ये रेल्वी दाएं बिलग्राम सांडी निवासियों को जादा दिनों तक नहीं मिल पाई और महज 32 सालों के बाद सन 1941 को दूसरे विश्व युद्ध के दोरानी से तोड़ दिया गया तब से लेकर आज तक रेल्मार्ग इतिहास की किताबों के पन्नों में दर्जो कर रह गया आज भी इसके अवशेश तूटे पुल पुलिया जगय जगय देखे जा सकते हैं आपको बता दे कि 2007 से सांडी के समाथ से भी डॉक्टर पंकज माधव गंद सांडी रेलवे लाइन को पुना चालू करवाने के लिए संगर्ष कर रहे हैं इस दोरान जगय जगय चक्का जाम और विरोध प्रदर्शन भी किये गए लेकिन इसके बावजूद भी कोई निशकर्ष नहीं निकल पा रहा है यही नहीं इसके लिए सैकडो ग्राम प्रधानों ने खून से लिखी पाती भी प्रधान मंत्री को भेजी वह सान्य सांसत से भी कई बार गुहार लगाई लेकिन कभी तक काम्याबी नहीं मिली डॉक्टर पंकज का कहना है कि सांसत विधायकों को वहां की जनता ने चुना है डॉक्टर पंकज ने सवाल किया कि जो चुनाव के समय उन्होंने विकास के वादे किये थे वो कहा गए जनता को आने वाले रेल बजट से काफी उम्मीदे हैं क्या सांडी बिलग्राम की जनता का चुक चुक की आवाज सुनने का सपना हकीकत में तबदील होगा या सपना सपना ही बनकर रह जाएगा जागो सांसद और विधाय को अपने शेतर की जनता की इस मांग को पूरा करवाने का जो सपना दिखाय था उसे पूरा करो ये मांग है बिलग्राम माधव गंज शेतर की आवाम की यह बताइए दादा कितनी तक यहां जमीन है क्या लोगों ने रेलवे की जमीन कब्जा किया है कि नहीं किया है साथ मीटर तक इसका चावडान था हमने देखा उसके बाद अपनी जोत ली अब तो यहां पाई उसने अपनी जोत ली बताईए आपके यहां से रेल लाइन गुजरी थी क्या इसके बारे में आप जानते हैं जानते हैं जब इधर एक कोटर था है प्रियार रेलेवे क्यों पत्री तुर्ट गिर गया तुर्ट इसके बाद यहां इस्टेशन ती तो बेटा बिजरुक के और ढूंणपूर के और सराउना के दुरुआ गंज के यह सब लोग यहां आते थे और वोखी स्टेस्ट पर बैठा है ते तो पट्री आपने बिच्षी देखिया हाँ सबनार है हमार्नाम जग माली दणनल करने यहेंड ते हमारे बाबा बरहने चैनल को लिगेवेल आइकन क्रिक करें आणे चैनल को लाइज शेर आङ्ट भ्रय को आद बन्क्वेब तब गराना एंड एड इपड़े बन्क लागवार्णा लोड़ अगर्ड़ीड करेंगे अज़िए राजगराना एंड जोती गार्डन वोल्ड-क्लास केटरिंग अज़िए पार्फिक वेन्ग वेन्ट शॉख गूर्डे लांचे आड़ अगर्डनीग अटवी